नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। आज से एग्जैक्टली आठ दिन पहले की बात है, 14 जुलाई को खबर सामने आई थी कि चाइना का जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का ऑटोमेकर है जिसका नाम है BYD, वो इंडिया में एंट्री लेना चाहते हैं। वन बिलियन डॉलर का एक प्लांट बिल्ड करना चाहते हैं जिसमें कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को और साथ में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में यूज होने वाली बैटरीज को मैन्युफैक्चर किया जाएगा। इंडियन गवर्नमेंट ने उस टाइम पे इस चीज को लेकर कोई भी अपनी टिप्पणी पेश नहीं करी थी, लेकिन नाउ आठ दिन के बाद आज 22 जुलाई को खबर सामने आई है कि इंडिया के द्वारा आउटराइटली उस कंपनी को इंडिया में आने से इनकार कर दिया गया है। India has shut down another China entry और इस बार जो BYD का वन बिलियन डॉलर का प्लान था for building this electric vehicle facility in India, उसको साफ-साफ मना कर दिया गया है। बात करेंगे कि what are the reasons जिसके चलते इंडिया के द्वारा ये वाला बड़ा स्टेप लिया गया है। ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि BYD का जो प्रपोजल था वो ब्रीफली क्या था। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के पीडीएफ्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि एक अगस्त से हम लोग आपके लिए लेकर आ रहे हैं UDAAN batch for UPSC civil services examination, जिसमें कि हम लोग आपकी संपूर्ण प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी, मेंस और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, सभी चीजें आपके लिए घर बैठ के अवेलेबल करवाई जाएंगी, वो भी सबसे अफोर्डेबल दाम में, that is only and only eight thousand rupees. अगर आपने इस बैच को चेकआउट नहीं किया है अभी जाइए चेकआउट कीजिए, because ये इंडिया का सबसे अफोर्डेबल, सबसे कॉम्प्रिहेंसिव बैच है जिससे आपकी संपूर्ण एग्जाम की तैयारी हो रही है। एंड ऑल्सो बताना चाहूंगा कि इस बैच का जो दाम है दोस्तों वो 25 जुलाई से बढ़ने वाला है। सो अगर आपने एनरोल नहीं किया है उसके पहले एनरोल कर लीजिए, सो that आपको मैक्सिमम डिस्काउंट्स यहाँ पे अवेलेबल हो सके। ऑल्सो एनरोल करते समय you can use my coupon code ANIUPSC so that आपको यहाँ पे डिस्काउंट भी मैक्सिमम मिले और मेरे द्वारा भी आपको गाइडेंस अवेलेबल करवाई जा सके। ऑल्सो पॉपुलर डिमांड के चलते हमने बहुत सारे ऑप्शनल बैचेस को भी अनाउंस कर दिया है, जिसमें political science, geography, history, anthropology जैसे ऑप्शनल्स को अनाउंस कर दिया गया है और हमने इनके कॉम्बोज को भी अनाउंस किया है। यदि आप ऑप्शनल अकेला परचेस करते हैं तो 8000 का है और अगर आप कॉम्बो परचेस करने जाते हैं तो आपको मात्र 15,000 में ये पूरा का पूरा जीएस और ऑप्शनल का कॉम्बो अवेलेबल करवाया जा रहा है, which is again the most affordable batch in entire India, जहां पर आपको संपूर्ण तैयारी मात्र 15,000 में करवाई जा रही है। यदि आपने एनरोल नहीं किया है, लिंक्स को जरूर चेकआउट कीजिए, अपनी सूटेबिलिटी के अनुसार जाकर के इसमें एनरोल कर सकते हैं। ऑल राइट, बताना चाहूंगा कि जुलाई 14 2023 को यह खबर सामने आई थी कि चाइना का जो जानी मानी कंपनी BYD है, they had submitted a one billion dollar investment proposal कि हम लोग इंडिया में इलेक्ट्रिक कार्स और उनकी बैटरीज को बनाना चाहते हैं और इसके चलते हम लोग इंडिया की एक लोकल कंपनी के साथ partnership करना चाहते हैं। ये लोकल कंपनी कौन सी थी? हैदराबाद में हैदराबाद बेस्ड एक कंपनी है Megha Engineering and Infrastructures के नाम से। इन दोनों ने मिलकर के इस जॉइंट प्रपोजल को सबमिट किया था टू दी इंडियन रेगुलेटर्स। इनका जो लॉन्ग टर्म प्लान था वो ये था कि हम लोग इंडिया में हर प्रकार की जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं वो लेकर आना चाहते हैं, फिर भले वो हैचबैक्स यानी कि छोटी गाड़ियां होती हैं, उसके बाद इवन जो लग्जरी मॉडल्स हैं उनको इंडिया में लेकर आना चाहते हैं। बीवाईडी जो लोग नहीं जानते बता दूं, ये एक publicly listed Chinese manufacturing company है जिसका हेडक्वार्टर आपको शेंजन गुआंगडोंग में देखने को मिल जाता है। काफी पुरानी 1995 से चलती आ रही कंपनी है एंड ये दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल मेकर माना जाता है as far as sales are concern. पिछले साल जून 2022 में बीवाईडी ने अनाउंस किया था कि इसने लगभग छह लाख इक्यालीस हजार ईवीज को बेचा है 2022 के पहले छह महीनों में, जिसके चलते इन्होंने टेस्ला को भी ओवरटेक करते हुए दुनिया का सबसे लार्जेस्ट ईवी मैन्युफैक्चरर का जो खिताब था वो हासिल कर लिया था। तो ये ऑब्वियसली बहुत बड़ी कंपनी है जो कि इंडिया में आने का प्रयास कर रही थी और इनका पर्पस ये भी था कि वो इंडिया में इसलिए आना चाहते हैं सो that वो टेस्ला को चैलेंज कर सकें, because recently टेस्ला ने प्रपोज किया था नया EV plant in India for domestic sales and exports. और अगर ऐसा कर देते हैं तो उस केस में बीवाईडी का यह कहना था कि दुनिया की जितनी भी मेजर ग्लोबल कार मार्केट्स हैं वहां पर हमारी प्रेजेंस बन जाएगी with the exception of United States, because India में हमें बहुत अच्छी मार्केट देखने को मिल रही है। लेकिन in a very very surprising move by the Indian government, India has shut down the entry of BYD into India. उन्होंने साफ-साफ मना कर दिया है कि हमें यहां पर चाइनीज पैसे की आवश्यकता नहीं है। आप लोग यहां पे देख सकते हैं, the centre has rejected BYD Motors proposal to set up a one billion dollar four-wheeler manufacturing facility in India in partnership with Hyderabad based Megha Engineering and Infrastructures Limited. Outrightly इनकार कर दिया गया है। Now I don't know कि ये सरप्राइज है, शॉकिंग है या फिर ये ऑलमोस्ट एक्सपेक्टेड है, बिकॉज इंडिया डेफिनेटली चाइनीज पैसे को लेने में इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन जो भी है, it's a very very huge step by India, because ये वाला जो पूरा का पूरा जॉइंट वेंचर बनने वाला था, ये 10 से पंद्रह हजार इलेक्ट्रिक गाड़ियां एक साल में मैन्युफैक्चर होने वाली थी, जिसमें कि जो कैपिटल था वो तो मेघा के द्वारा दिया जाने वाला था, जो मेघा वाली कंपनी है, और जो टेक्निकल नो हाउ है वो बीवाईडी की तरफ से आने वाला था। लेकिन इंडिया ने आउटराइटली मना कर दिया है। इंडिया का स्टैंड क्या है? सो कुछ कुछ अधिकारी हैं जिन्होंने अपने यहाँ पे विचार सामने पेश करे हैं। They have said security concerns with respect to Chinese investments in India were flagged during the deliberation. साथ ही में they said existing rules do not allow such investments. अब ये रूल्स क्या चीज है? आज से तीन साल पहले कोविड नाइनटीन की जब शुरुआत हुई थी अप्रैल 2020 में, इंडिया ने अपनी एफडीआई पॉलिसी में एक मेजर बदलाव किया था। उन्होंने कहा था कि कोई भी अगर ऐसी कंट्री है जो कि इंडिया के साथ लैंड बॉर्डर को शेयर करती है, वहां से आने वाला यदि कोई भी निवेश है तो उस केस में एक अप्रूवल मैंडेटरी हो जाएगा और इसमें जो अप्रूवल दिया जाएगा वो एक कमेटी के द्वारा अप्रूवल दिया जाएगा जिसको होम सेक्रेटरी जिस कमेटी को हेड करेंगे और वही डिसाइड करेंगे कि क्या ये सब चीजें इंडिया में लानी अलाउड हैं या फिर नहीं है। तो इवन दो डायरेक्टली ये पॉलिसी किसी कंट्री का नाम नहीं लेती है, लेकिन मोटा मोटा ये चाइनीज कंपनीज को ही इंडिया में एंट्री लेने से प्रिवेंट करने के लिए पॉलिसी को लाया गया था। I think वही वाली जो एफडीआई पॉलिसी है उसी के चलते बेसिकली ये वाली बीवाईडी कंपनी को इंडिया में आने से इनकार किया गया है। लेकिन वरी नॉट, because एक और बड़ी कंपनी है जापान की जानी मानी company Panasonic, which is again again a multinational company जो कि इंडिया में आने में इंटरेस्टेड है। Panasonic plans battery plant in India under PLI और ये अगर टेस्ला का प्लांट इंडिया में बन जाता है और अगर पैनासोनिक भी इंडिया में आ जाती है तो that will be the most possible best situation for Tesla, Panasonic and India, because current situation में टेस्ला के लिए सबसे बड़ा जो सप्लायर ऑफ बैटरीज है वो पैनासोनिक ही है। और अगर टेस्ला इंडिया में आ जाता है, पैनासोनिक भी इंडिया में आ जाता है, तो उस केस में एक बहुत ही शानदार एक सिनर्जी बन जाएगी जिसमें कि बैटरी मेकर और ईवी मेकर दोनों ही हमें इंडिया में देखने को मिल जाएंगे। So definitely India is not interested in getting any Chinese investments, क्योंकि हम लोग को मालूम है कि और भी हमारे पास बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स देखने को मिल रहे हैं। इवन टाटा ग्रुप ने अनाउंस किया था आज से लगभग दो महीने पहले कि तेरह हजार करोड़ का एक ईवी बैटरी प्लांट है जो कि वो गुजरात में बनाना चाहते हैं। इसको लेकर भी जो भी डिटेल सामने आई थी हमने एक सेपरेट वीडियो में कवर करी है, आप चाहें तो इनको जाकर के देख सकते हैं। सो इन माय ओपिनियन एक बहुत ही अच्छा स्टेप है जो कि इंडिया के द्वारा लिया गया है। बाकी आपकी दोस्तों क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऑल्सो जाने से पहले बताना चाहूंगा कि बीवाईडी के द्वारा इंडियन मार्केट में असल में एंट्री तो ली जा चुकी है, लेकिन वो बहुत ही छोटे स्तर पर एंट्री ली गई है। इन्होंने तो दो हज़ार तेरह में उसी Megha Engineering कंपनी के साथ मिलकर के इलेक्ट्रिक बसेस को बनाना शुरू कर दिया था under the name called as Olectra Greentech. ये वाली वो बसेस हैं ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक जो कि जिनके नाम पे बसेस हमें देखने को मिल जाती हैं और इसको काफी बड़ा ऑर्डर सरकार के द्वारा मिला भी हुआ है, लेकिन एक बड़े पैमाने पे इंडिया ने उसको एंट्री लेने से मना कर दिया है। That's all for now. जाने से पहले बताना चाहूंगा कि समुद्र मंथन टेस्ट में अगर आपने हिस्सा नहीं लिया है जरूर जाइए, हिस्सा लीजिए। दोस्तों ये टेस्ट होने वाला है संडे को, यानी कि कल सुबह साढ़े दस बजे। हाफ एन आवर के टेस्ट में आपको 25 एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करना है। और इसके अलावा हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को जरूर चेकआउट कीजिए अपनी यूपीएससी से जुड़ी हुई डाउट्स को क्लियर करने के लिए। Thank you so much for listening, stay tuned and.